महुचावनी परिशत केंट बोर्डों में सिविल एरिया को बढ़ाने को लेकर आज बैठकोई जिसमें पाश्डोव आर्मी अफसरों में जम करवतीखी नोगजों खुई जबकि रिव्यूव विस्तार पर विवाद चलता रहा महुचावनी परिशत केंट बोर्डों में सिविल एरिया को बढ़ाने को लेकर बैठकोई जिसमें पाश्डोव आर्मी अफसरों में जम करवतीखी नोगजों खुई जबकि रिव्यूव विस्तार पर विवाद चलता रहा सभी पाश्डों ने एक स्वर में कहा कि महु में सिविल एरिया की जरूरत ही नहीं बहुत ज़ादा जरूरत है क्योंकि 1947 में केंटो बोर्ड गठन के समय आबादी 35,000 थी उस समय के अनुसार अभी वर्तमान में सिविल एरिया क्षेत्र डबल होना चाहिए था जबकि वर्तमान में महु की जन संक्या 85,000 के लग भग है बैठक में एक शत्रिय सांसत सावीत्री ठाकुर भी विशेश रूप से उपस थी बोर्ड सीओ मनीशा जाट ने बताया कि फिलाल रक्षा संवधा प्रधान निदेशक लखनाओ की ओर से एक पत्र आया जिसमें सिविल एरिया की जरुरत है या नहीं इस पर सिविल एरिया समीती गठित की गई जिसमें सभी पार्षद विधायक वशांसत सिविल से चार्व आर्मी के सदसी कमेटी में हैं पार्षद जितेंद्र शर्मा वा मुझीब कुरेशी ने कहा कि जनसंख्या लगातार बढ़ी ल और बाकि जो इसमें एक जो विशेश पॉइंट था वो था हमारा एजेंडा नंबर 40 कमांग नंबर 40 इसमें सिविल एरिया के विस्तार के संबंद में सिविल एरिया के बांडरी रिवियू के संबंद में मिनिस्ट्री से जो पतर आया था आज उसी पर विशेश कर सांसत ज जी और विधाईल जी के व्यूज यहां पर इस वज़े से पहले उस पॉइंट को लेकर उस पे पूरे बॉर्ड मेंबर्स में बराबर डिसकस की है और जन्हित में जितना अच्छा हो सकता है सभी मेंबर्स में बॉर्ड के एकमत होकर अपने प्रस्ताव को रखा है कि इसको ज कि जरूरत है और इसको किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है तो एक बाउंडरी रिव्यू का हम एक कमेटी बनी है उसके अंदर पूरा डिसकस करके और वो प्रपोजल में इसके में आपका केलाज जी गल दूसरा अब करेंदर सरकाल में एक लेटर है जो सीविल छेत्र है सब्सक्राइब नजर रखते हुए कि क्योंकि हम मेर्ट्री का भी छेत्र है तो यहां पर उनको भी सब्सक्राइब बनाए कि तेरा चुंका लोगी की और वो रोज बेट के थोड़ा उसके एक्स्प्लेम करेंगी और देखके उसको केसा बढ़ाया जाए और विए सासन पु मैं क्या लगता है